नमस्कार दोस्तों, leadindialawassociates में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक बहुत ही शानदार फैसला सुनाया है inter-religion marriage को लेकर के, और एक याचिका पर नहीं सत्रह याचिका पर सुनवाई किया गया है। और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बताया है कि चाहे दो धर्मों के अलग-अलग धर्म से कपल क्यों ना हो, उनकी शादी जरूर होगी, जरूर रजिस्टर्ड होगा। पहले ये पूरा आप प्रोसेस सुनिए, मामला क्या था ये देखिए। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक महत्वपूर्ण आदेश में कहा है कि अवैध धर्म परिवर्तन कानून 2021 विपरीत धर्म मानने वाले युगल को शादी करने पर रोक नहीं लगाता है। मैरिज Registrar को यह अधिकार नहीं है कि वह जिला प्राधिकारी से धर्म परिवर्तन की अनुमति नहीं लिए जाने के आधार पर शादी का पंजीकरण रोके रखे। आपको ध्यान होगा कि यूपी सरकार ने जो धर्म परिवर्तन, अ, के लिए जो कानून बनाया था, उसमें धर्म परिवर्तन करने के लिए डीएम से अनुमति लेना अनिवार्य बताया गया था। कोर्ट ने कहा कि जिला प्राधिकारी का धर्म परिवर्तन का अनुमोदन बाध्यकारी नहीं है, बल्कि निर्देशात्मक है। कोर्ट ने कहा कि विपरीत धर्मों के बालिग जोड़ों की शादीशुदा जिंदगी, स्वतंत्रता व निजता में सरकार या किसी प्राइवेट व्यक्ति के हस्तक्षेप करने का बिल्कुल भी अधिकार नहीं है। कोर्ट ने पुलिस को विपरीत धर्मों के शादीशुदा बालिग जोड़ों को जरूरत के मुताबिक सुरक्षा व संरक्षण देने का भी निर्देश दिया है और विवाह पंजीकरण अधिकारी को जिला प्राधिकारी के अनुमोदन का इंतजार न कर तत्काल पंजीकरण करने का निर्देश दिया है। यदि किसी ने धोखाधड़ी या गुमराह किया है तो पक्षकारों को दीवानी व आपराधिक कार्रवाई करने का अधिकार है। साथ ही केंद्र सरकार को समान नागरिक संहिता लागू करने के सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर विचार करने को भी कहा है। यह आदेश न्यायमूर्ति सुनीत कुमार ने मायरा उर्फ वैष्णवी विलास और जिनत अमान उर्फ नेहा सोटी सहित अंतर धार्मिक विवाह करने वाले सत्रह युगलों की याचिकाओं को स्वीकार करते हुए दिया है। कोर्ट ने राज्य सरकार को आदेश का पालन करने के लिए सर्कुलर जारी करने का निर्देश दिया है। साथ ही महानिबंधक को आदेश की प्रति केंद्र सरकार के विधि मंत्रालय व प्रदेश के मुख्य सचिव को प्रेषित करने का भी निर्देश दिया है, ताकि कोर्ट के आदेश को लागू किया जा सके। कोर्ट ने सभी कानूनी मुद्दों पर विचार करते हुए कहा कि समाज सामाजिक व आर्थिक बदलावों के दौर से गुजर रहा है। सख्त कानूनी व्याख्या संविधान की भावना को निरर्थक कर देगी। संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत जीवन की स्वतंत्रता व निजता के अधिकार की गारंटी है।
नागरिकों को अपनी व परिवार की निजता की सुरक्षा का अधिकार है। विपरीत धर्मों के बालिग जोड़े को शादी करने के लिए परिवार, समाज या सरकार या अन्य किसी की अनुमति लेने की जरूरत नहीं है। दो बालिग यदि विवाह के लिए सहमत होते हैं तो ऐसी शादी वैध होगी। अधिकारी विवाह पंजीकरण करने से इनकार नहीं कर सकते और धर्म परिवर्तन की सरकारी अनुमति के लिए बाध्य नहीं कर सकते। कोर्ट ने कहा कि प्रत्येक व्यक्ति को अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार है, मान्यताओं और विश्वास का विषय नहीं है। संविधान एक जीवित वस्तु है, समाज में बदलाव के साथ संविधान में भी बदलाव किया जा सकता है। संविधान एक पत्थर नहीं जिसमें बदलाव ना किया जा सके। संविधान व्याकरण नहीं, दर्शन है। पिछले सत्तर वर्षों में सौ से अधिक बदलाव किए जा चुके हैं। संविधान का अनुच्छेद 21 सभी नागरिकों को अपनी पसंद का जीवन साथी चुनने का अधिकार देता है। मैं जिस मामले का जिक्र कर रहा हूं उसमें वैष्णवी हिंदू हैं। उसने इस्लाम धर्म स्वीकार किया और महाराष्ट्र में मुस्लिम से शादी की। उसके बाद बिजनौर में पंजीकरण की अर्जी दी। जीनत अमान मुस्लिम है, उसने हिंदू धर्म अपनाया, आर्य समाज मंदिर में शादी की और जिलाधिकारी की अनुमति न लेने के कारण उसके शादी का पंजीकरण करने से इनकार कर दिया गया था। इसी प्रकार से सत्रह कपल ने अलग-अलग जगहों से धर्म परिवर्तन करके शादी किया था, परंतु इनके मैरिज को कोर्ट में रजिस्टर्ड नहीं कराया जा सका था। इसी को चैलेंज करने के लिए इन्होंने इलाहाबाद हाई कोर्ट में अपनी याचिका दाखिल की थी।
तो आपने ये पूरा मामला देखा और आपको समझ आया होगा कि जो ये लॉ बना था वो लॉ एक तरीके से इसको डिफ्यूज कर दिया है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने। यदि आप भी इंटर रिलीजन मैरिज करना चाहते हैं तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पर ज़रूर बात कर लें। सेवन डेज बात कर सकते हैं, आपको पूरी सहायता की जाएगी। Thank you so much for watching this video.